कि हां कल बहुत ही महात्वकूर्ट दिन है आप लोग जानते हैं कि COVID-19 का ठीका करण कारे प्रारंग किया जा रहा है बेगु सराय जिले में कुल आठ अस्थलों से ठीका करण कारे प्रारंग किया जाएगा सभी असकल के लिए जिन डॉक्टर्स और उनके स्टाफ का ठीका प्रावारियों को दे दिया गया है और उनको सूचित किया जा रहा है कल नौव वजे से प्रारंग होगा नौव बजे से पांच वित तक टीजा करण का डेली चलेगा तात जगे उन्हों के सरकारी संथान में है और एक जगे प्राइबट ग्लोकल हॉस्पितल नहीं कि अले रखा गया था और रेजिस्टेशन का गारे बहुत जिन से चल रहा था और बारत आजिक तक उसका समय समय थी तो हम लोग आप लोग देली लिस्ट निकाल के लिए बुलाए जाए जाए और आप लोग के माध्यम से मैं सबी विश्राएं के निवासियों से इस रूप से जो हुआ हमें ना आए वैक्सीन सुलक्षित है टेस्टेशन ट्राइड है और कुछ आफ्टर इफेक्स टीका करन के बार कोने की सम्भावना रहती है तो उसके लिए आदे गंटे आप्जर्वेशन रूम में टीका करन के परशाद में को रुखना होगा तो उसमें रुकेंगे और अन्य वैक्तियों से भी अम्रोध है किसी वैक्ति को कोई इस तरह का हल्गा होगा सिम्टम आता है इसके किसी तरीके का अफ़वा नहुंदा है और जिसके लिए हमारे हैल्ख विभाव पूल तरीक से प्रियाद है जो लोग रिमर पिला रहा है उसके लिए प्रसासन की आप लोगों से अंड्रोध करने के बजा सबसे पहले हमां शूचित कर दें डियूसाब नोडल विए करने के प्रस्छाथी उसके सथ्यता जब जाप जांच लेंगे प्रशासन की तरफ से उसके बाद ही आप लोग इसी वी तरीके का इस्टरा आप वह आपो चाहे खंडन करिएगा और कोई जो सत्य तत्थर हैंगे उसके बारे में आप लोगे मीजमें के चलाईएगा विना पुष्टी के किसी भी तरह की बात को मेरा अपनों से अन्रोज है इसको ना फैलाईएगा नहीं का फैलाने का संतुलिये हो जाएगा पुष्ट कंट्रोल रा और हमारा नंबर भी है पुष्ट और कोई सूचना देनी हो तो दो पुषी कुछ सी कॉल कर सकते हैं इनकेज अगर जी रहता है तो मेसेज भी कर सकते हैं